गुड मॉर्निंग एवरीवन, स्वागत करती हूँ एक बार फिर से आप सभी का अपने यूट्यूब चैनल में। तो आज मैं आप सभी के लिए लाई हूँ besan के पकौड़ों की रेसिपी। तो ये बरसात के मौसम में बहुत टेस्टी लगते हैं और आप चाहें तो अपने घर में बना सकते हैं। मैं रेसिपी कुछ अलग अंदाज में लाई हूँ, तो अगर आपको पसंद आए तो आप भी बनाकर देखिएगा। तो ये मैंने सबसे पहले उबले हुए आलू ले लिए हैं। अब इन आलूओं को हम अच्छे से घिस लेंगे या फिर हाथ से चाहें तो हाथ से फोड़ लेंगे, लेकिन उसमें कोई आलू का पीस नहीं रहना चाहिए। ये देखिए, ये बिल्कुल बारीक हमारी आलू बिल्कुल बारीक हो गए हैं, इसमें आलू का कोई पीस नहीं है। तो अब हम इसको फ्राई करने के लिए मसाले निकाल लेते हैं। सबसे पहले मैंने नमक निकाल लिया है, थोड़ा सा धनिया पाउडर, थोड़ी सी haldi, थोड़ा सा garam masala, थोड़ा सा amchur powder, थोड़ी सी kashmiri lal mirch, थोड़ी सी heeng, एक बारीक कटी hari mirch और ये थोड़ी सी kasoori methi। Kasoori methi की जगह आप हरा धनिया भी यूज कर सकते हैं। ये मैंने साबुत sabut dhaniya ले लिया है फिर आलू को फ्राई करने के लिए। ये मैंने थोड़ी सी कढ़ाई में चिकनाई चढ़ा ली है। अब मैं सबसे पहले इसमें अपना sabut dhaniya छोड़ दूँगी और उसे हल्का सा ब्राउन होने के बाद उसमें सारे मसाले ऐड कर दूँगी। देखिए, मसाले हमें गैस को बंद करके हल्की सी गर्म चिकनाई में मतलब फ्राई करने हैं, नहीं तो उन मसाले जल जाएंगे अगर गैस चला चला कर करेंगे तो, और मसालों का फ्लेवर ख़त्म हो जाएगा। और हल्की सी गर्म चिकनाई में मसाले भूनने के बाद हमें इसमें अपने आलू ऐड कर देने हैं और अच्छे से पेस्ट बना लेना है। ये देखिए, ये अब हमारा अच्छे से पेस्ट बन गया है, पकौड़ों के लिए तैयार है पेस्ट। तो फिर अब हम चलिए besan घोल लेते हैं, besan का पेस्ट बना लेते हैं। तो उसके लिए मैंने एक कटोरा ले लिया है। अब इसमें मैं besan निकाल लेती हूँ। अब इसमें हम मसाले ऐड कर देंगे। तो सबसे पहले मैंने नमक डाल दिया है, नमक स्वाद अनुसार, थोड़ी सी haldi, तो थोड़ी सी heeng, थोड़ी सी kashmiri lal mirch और थोड़ी सी kasoori methi डाल दी है। में पानी ऐड करके हम इसका पेस्ट बना लेंगे। ये मैंने पानी डाल दिया है। पानी थोड़ा थोड़ा करके ऐड करना है क्योंकि पेस्ट को पतला नहीं बनाना है, गाढ़ा बनाना है, जिससे कि हमारे पकौड़ों पर अच्छे से लिपट जाए। तो ये देखिए, ये देखिए, हमारा पेस्ट तैयार हो गया है। ना बहुत ज़्यादा पतला है और ना ही बहुत ज़्यादा गाढ़ा। तो पेस्ट तैयार है। अब हम अपने पकौड़ों की शेप दे लेते हैं। तो थोड़ी थोड़ी पिट्ठी इस तरीके से लेके हाथ में गोल गोल लड्डू की तरह इनको बना लेना है। इस तरीके से देखिए, मेरी पिट्ठी इतनी अच्छी बनी है कि बिल्कुल भी हाथ के साथ चिपक नहीं रही है। ये रवेदार आलू हैं तो आप ज़्यादातर अगर पकोड़े, पराठे, कचौरी कुछ भी बनाते हैं तो उसमें चिप्सोना आलू ही यूज कीजिएगा, क्योंकि उनकी पिट्ठी बहुत ही अच्छी बनती है। अगर आलू चिपचिपे होंगे तो हमारे पकोड़े इतने अच्छे नहीं बनेंगे। ये देखिए, ये सारे पकोड़े अब तैयार हैं। अब हम एक कढ़ाई में सरसों का तेल चढ़ा लेते हैं। तेल हमें इतना लेना है जिसमें कि हमारे पकोड़े अच्छे से डूब जाएं और अच्छे से सिक जाएं। तो ये अब मैंने तेल चढ़ा लिया है। अब तेल को हम पकने देंगे कुछ टाइम के लिए। जब तेल अच्छे से पक जाएगा तो हम गैस को पहले बंद कर देंगे। ये देखिए, तेल अच्छे से पक गया है। अगर हम इसी में पकौड़े डाल देंगे तो पकौड़े जल जाएंगे, इसलिए थोड़ी देर के लिए गैस को बंद कर देते हैं। हल्का ठंडा होने का वेट करते हैं। उसके बाद दोबारा गैस चला के सिम करके तब हम पकौड़े तलेंगे। अब ये देखिए, मैंने besan में डुबो ली हैं अच्छे से पकौड़े। अब इन्हें मैं फ्राई कर दूँगी इस तरीके से। अब हम अपने सारे पकौड़े फ्राई कर लेंगे। देखिए, बिल्कुल भी besan मेरा कढ़ाई में अलग नहीं जा रहा है। अच्छी तरह से पकौड़ों के साथ besan मिल गया है। जब आप इस तरीके से पिट्ठी छोंक कर पकौड़े बनाएंगे तो बिल्कुल आपको हलवाई जैसा टेस्ट आएगा, बिल्कुल जैसा आपने शादियों में खाए होंगे। तो एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा और कमेंट बॉक्स में बताइएगा कि आपको मेरी रेसिपी कैसी लगी। अब इस तरीके से मैंने सारे पकौड़े इसमें डाल दिए हैं और इन्हें थोड़ी देर बाद हल्के से पलट देंगे और चलाते हुए इसी तरीके से तल लेंगे। ये देखिए, अभी हमारे एक तरफ से सिक गए हैं तो अब हम दूसरी तरफ से इनको सेक लेंगे इस तरीके से, इस तरीके से। तो चलिए, अब ये देखिए, ये हमारे पकौड़े तैयार हैं। तो हम इस तरीके से इनको धीरे-धीरे निकाल लेंगे। बरसात के मौसम में ये पकौड़े बहुत ही टेस्टी लगते हैं, एक बार ज़रूर बनाइएगा। अब हम और पकौड़े अपने तल लेंगे। हम सारे पकौड़े इसी तरीके से तल के सर्व कर देंगे। फिर इस इनको चाहे तो आप हरे धनिया की चटनी के साथ, चाहे तो सॉस के साथ भी सर्व कर सकते हैं।
अब ये देखिए मेरे सारे पकौड़े तैयार हैं। कितना अच्छा कलर आया है। ये गरम गरम जब हम इन्हें खाते हैं तो क्रिस्पी होते हैं और अंदर से बहुत ही स्पाइसी और क्रिस्पी पकौड़े होते हैं ये। देखिए, अब ये सर्व करने के लिए मैंने थाली लगा ली है, तो आप भी खा लीजिए। Thank you so much guys.